तो यहाँ पर अगर आप Realme 9 Pro Plus 5G device के यूज़र हो यार, तो आज का ये वीडियो आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट एंड सबसे हेल्पफुल वीडियो होगा, क्योंकि इंडिया पे Realme 9 Pro Plus device के लिए Realme UI 5.0 के साथ android 14 का जो यहाँ पर स्टेबल अपडेट है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आपको Realme 9 Pro Plus के न्यू अपडेट के बारे में, मतलब ये जो Realme UI 5.0 के साथ android 14 का स्टेबल अपडेट है इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको यार बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर बताएंगे कौन से वर्जन के दौरान न्यू अपडेट मिला है, अपडेट का साइज़ क्या है एंड इस अपडेट के बाद आपके Realme 9 Pro Plus 5G device के अंदर आपको क्या क्या features मिलता है। ठीक है, देखिए अगर आपको सब कुछ जानना है तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा वीडियो को आप वॉच कीजिएगा ताकि आपको पता चल जाए इस अपडेट के दौरान आपको क्या क्या मिला है। तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Realme 9 Pro Plus 5G device के अंदर Realme UI 5.0 के साथ android 14 का जो यहाँ पर स्टेबल अपडेट है वो रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है। अपडेट का यहाँ पर वर्जन है R M X double three nine two fourteen point zero point zero point one hundred bracket पे ई एक्स जीरो वन। जी हाँ, इस वर्जन के दौरान Realme UI 5.0 के साथ android 14 का स्टेबल अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है Realme 9 Pro Plus 5G device users के लिए। ठीक है, तो अगर आपके पास Realme 9 Pro Plus 5G device है यहाँ पर, तो आपको एक छोटा सा यार काम करना होगा। सबसे पहले आपके डिवाइस की सेटिंग्स के अंदर जाइए, उसके बाद आप अबाउट फोन के अंदर जाइए, उसके बाद आप सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन के अंदर जाके चेक कीजिए ये जो अपडेट आपको मिला है या फिर नहीं मिला है। अगर आपको आपके डिवाइस के अंदर अपडेट मिल चुका है तो बहुत ही बढ़िया बात है, आपके डिवाइस को डेफिनेटली आप अभी कभी अपडेट कर लो। और ये वाला अपडेट आपके डिवाइस के अंदर अगर आपको देखने को मिल चुका है तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं मिला है तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो इस अपडेट की साइज़ की बात करें तो चार सौ बासठ एम बी, जी हाँ, फोर सिक्सटी टू एम बी के आसपास अपडेट का साइज़ है जो आपको देखने को मिला है आपके डिवाइस के अंदर। तो देखिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं इस अपडेट के बाद आपके डिवाइस के अंदर आपको क्या क्या features मिला है या फिर क्या क्या चेंजेस देखने को मिला है। तो यहाँ पर सबसे पहले adds fluid cloud a way of interacting with morphing forms that allows you to view up to date information at a glance. तो ये आपको एक फीचर मिलता है इस अपडेट के बाद, जो एक ठीक ठाक सी बात है। उसके बाद स्मार्ट एफिशिएंसी के अंदर add file dock where you can drag and drop to transfer content between apps and devices. तो ये आपको एक दूसरा फीचर मिलता है जो बहुत ही अच्छी फीचर है। उसके बाद यहाँ पर क्रॉस डिवाइस कनेक्टिविटी के अंदर improve self by adding more widgets recommendation, तो और भी ज़्यादा विजेट्स को ऐड कर दिया गया इस अपडेट के बाद। उसके बाद देखिए optimised system performance and stability. जी हाँ, ये जो Realme UI 5.0 के साथ android 14 का स्टेबल अपडेट है, इस अपडेट के बाद आपके डिवाइस का जो स्टेबिलिटी है एंड जो आ, बाकी चीज़ है उसको काफ़ी अच्छा कर दिया गया है, जो अच्छी बात है। क्योंकि देखिए अगर आपका Realme आ, जो डिवाइस है आपका डिवाइस अगर लैग करता था आपका Realme 9 Pro Plus device अगर हैंग करता था तो डेफिनेटली ये जो Realme UI 5.0 के साथ android 14 का न्यू अपडेट है, इस अपडेट के बाद आपको lag issue and hang issue देखने को नहीं मिलेगा। आपका डिवाइस काफ़ी फास्ट एंड काफ़ी एक्योर यहाँ पर सिक्योर यहाँ पर चलने वाला है, ठीक है। उसके बाद देखिए बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। जी हाँ, बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है आज की इस अपडेट के बाद, जो अच्छी बात है। अगर आपको बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम देखने को मिलता था आपके डिवाइस के अंदर तो इस अपडेट के बाद आपको बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। बैटरी परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छा एंड यहाँ पर काफ़ी बढ़िया कर दिया गया है इस पर्टिकुलर अपडेट के बाद, जो एक बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। यानी इस अपडेट को करने के बाद अब जब आपके डिवाइस के अंदर आपको बैटरी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा मिलेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर इस अपडेट के बाद आपको Realme UI 5.0 and Android 14 इन दोनों का जो सारे बेसिक फीचर।